नमस्कार दोस्तों, क्या आपने सोलोगेमी का नाम सुना है? नहीं सुना है? तो आज मैं बताता हूँ सोलोगेमी क्या है। सोलोगेमी एक प्रकार का विवाह है। अभी आपने, अभी आप तक आपने सुना होगा कि एक लड़का एक लड़की शादी करते हैं, सामान्यतः ऐसा ही होता है, या तो प्रेम विवाह करते हैं या तो अरेंज मैरिज करते हैं, है ना। मतलब घर से माता पिता या घर परिवार वाले जहाँ रिश्ता तय कर दें वहाँ शादी हो जाती है। और दूसरा तरीका ये है कि एक लड़का या एक लड़की दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं और एक दूसरे से शादी कर लेते हैं। उसके बाद एक और न्यूज आई कि लड़का लड़का भी शादी कर ले रहे हैं और लड़की लड़की भी शादी कर ले रहे हैं, है ना। ठीक है, तो इसे लेस्बियन और गे के नाम से हम जानते हैं। और उसमें भी एक मानसिक स्थिति है जिससे वो, या एक तरीके से हम ये कहें कि शरीर तो हमारा भले ही लड़के का होता है या लड़की का होता है, पर हम उसे, उस शरीर को स्वीकार नहीं कर पाते हैं। जैसे मान लीजिए कि किसी का शरीर लड़के का है पर उसकी सारी जो आ, सारा जो व्यवहार है वो बिल्कुल लड़कियों से जैसा है, तो वो आंतरिक रूप से तो लड़की है, भले ही उसका शरीर लड़का हो, पर वो आंतरिक रूप से लड़की है, उसका मन मतलब बिल्कुल स्त्रियोचित व्यवहार करता है, है ना। तो इस तरीके की भी शादी, भले ही इस शादी को मान्यता नहीं प्राप्त है। इसी प्रकार एक और टर्म आया है, उसका नाम है सोलोगेमी। आप सोलोगेमी मतलब खुद से विवाह करना, है ना, खुद से विवाह करना। अब खुद से विवाह जरूरत है या फैंटेसी है? कई बार हम क्या करते हैं कि कुछ चीजों की देखा देखी करते हैं, है ना, कॉपी करने का प्रयास करते हैं कि उसने किया तो और इसे इतना फेमस या इतना वो मिला, हाईलाइट मिला, तो हम भी कर लेते हैं। पर ऐसा इसमें नहीं है। कई ऐसी चीजें हैं जो इसके कारक हैं, है ना। अब इसके बारे में अगले स्लाइड में हम बात करते हैं कि पहली बात है कि सोलोगेमी है क्या, तो महिला का खुद से विवाह करना। यहां पे ध्यान दीजिएगा कि पुरुष का नहीं, महिला का। महिला खुद से विवाह करती है। आपको सुनने में थोड़ा अजीब लग रहा होगा, पर वह खुद के लिए कमिटेड होती है, खुद से विवाह करती है, है ना। अब कारण क्या है, मैंने इसी में कहा था खुद के लिए कमिटेड होना मतलब खुद को टाइम देना या खुद को प्यार करना। आपने कई बार सुना होगा कि मुझे आ, या लड़कियों की शिकायत रहती है कि मुझे सुबह उठना है, नाश्ता बनाना है, पति को तैयार करना है, पति के लिए लंच देना है, फिर बूढ़े माँ बाप हैं, उन सास ससुर हैं या माँ बाप हैं, जो भी कह लो, उनके लिए करना है, बच्चे हैं तो उनके लिए टिफिन बनाना है। खुद के लिए यह बनाते बनाते खुद के लिए समय नहीं मिल पाता। या कई लड़कियां ऐसी हैं जिन्हें किसी से मतलब नहीं होता, वो खुद को टाइम देना चाहती हैं और इसके कारण से वो खुद से विवाह करने की शुरुआत करी है।
और उसे सोलोगेमी के हम नाम से जानते हैं। तो कारण आपको पता चल गया कि वो खुद को टाइम देना चाहती हैं या खुद को वैल्यू देना चाहती हैं, महत्व देना चाहती हैं, इसके कारण से करती हैं, है ना। इसके पीछे एक और कारण है पितृसत्तात्मक सोच। ज़ाहिर सी बात है कि हर तरीके से आप एक तरीके से देखो तो लड़कियों को खुद पे ध्यान देने के लिए, जैसे आपने यह देखा होगा कि कई बार कहानियाँ सुनी होंगी कि वह रोटी बनाती है और पुरुष खाते रहते हैं। जैसे मान लो कोई बहुत अच्छी सब्जी बनी, ठीक है, बहुत ही टेस्टी है, बहुत स्वाद आ रहा है उस खाने में, तो आपने देखा होगा कि महिलाएँ देते रहती हैं, और लेंगे और लेंगे करके देते रहती हैं, पर पुरुष कभी यह नहीं पूछता, सामान्यतः मैं सभी पुरुषों की बात नहीं कर रहा, सामान्यतः पुरुष यह कभी नहीं पूछता कि तुम्हारे लिए सब्जी बची है या नहीं, या कोई पकवान हो या कोई भी कुछ भी हो, मतलब मैंने एक उदाहरण दिया है खाने का, बहुत सारी चीजों में, तो वह यह नहीं पूछता कि तुम्हारे हिस्से का है या नहीं। तो जब तुम्हारे हिस्से का है या नहीं है तब यह स्थिति उत्पन्न होती है, है ना। और यह चलन अब आ गया, चलन इसलिए आ गया है क्योंकि इसका कारण है, है ना। जैसे आप ये समझो कि कई बार यह है कि पितृसत्तात्मक सोच में एक और उदाहरण देता हूं कि महिला ही महिला की दुश्मन होती है। यह जो मतलब ये धारणा है किसने गढ़ी है? सामान्यतः पुरुषों ने गढ़ी है, है ना, क्योंकि ताकि वो महिला महिलाओं के दुश्मन बना सके और इनका काम चलता रह सके, है ना। खैर, अब ये चलन में आ गया है और ये काफी पहले से चलन में है, ठीक है। तो इसमें हम उदाहरण ले लेते हैं। जो सबसे पहले जो महिला थी उन्होंने, उनका नाम था लिंडा बेकर, अमेरिका की थी, 1993 में यह मोहतरमा है, और इन्होंने खुद से शादी करी थी, है ना। उसके बाद जो भारत में है सबसे पहली महिला, वो क्षमा बिंदु है, गुजरात की है और 2022 में इन्होंने किया है, ठीक है। इनमें से एक की कहानी बताता हूं, एक ये है, शायद मुझे याद नहीं आ रहा कि उनमें से एक महिला होती है और मान लीजिए ए महिला होती है और इनकी शादी हो जाती है बी से, जो इनका पति होता है, और इन दोनों के एक बच्चा होता है, सी मान लेते हैं चाइल्ड, और इनके तीनों के बीच बॉन्डिंग ठीक ठाक होती है। लेकिन ये ए जो है 2011 की घटना है, 2011 में फिर से खुद से विवाह करती है, या सोलोगेमी जिसको कह सकते हैं।
और इनसे जब पूछा जाता है कि आखिर ये क्यों कर रही हैं, तो इन्होंने कहा कि पति और बच्चे के अलावा मेरे पास अपने लिए बिल्कुल भी समय नहीं बचता और इसके कारण से मैं ऐसा कदम उठा रही हूं। तो आप यह ध्यान रखें, है ना। और मुझे लगता है कि अब आपको सोलोगेमी समझ में आ गया होगा। तो आपको यह बताना है कि क्या सोलोगेमी अच्छा है या बुरा है, या इसे बढ़ावा दिया जाना चाहिए, या ऐसा एक फैंटेसी के तहत किया जा रहा है, या कोई मायने नहीं रखता कि वो खुद से विवाह कर रही हैं तो ये आ, रियल में मायने रखता है, ऐसा कुछ नहीं है। तो आपको यह कमेंट सेक्शन में भी आके बताना है। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।